दोस्तों, अगर आप pro kabaddi लीग देखते हो तो आपने प्रदीप नरवाल का नाम तो सुना ही होगा, जिनके नाम पर most Raid Points का record है। लेकिन क्या आप किसी ऐसे प्लेयर को जानते हो जिन्होंने एक ही मैच में सबसे ज्यादा Raid Points का record बनाया है? कौन है वो प्लेयर, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं Puneet Purwani and welcome to RVCJ Sports. दोस्तों, आज के टाइम में इंडिया में सेकंड बेस्ट स्पोर्ट में आता है kabaddi, यानी कि लोग cricket के बाद kabaddi देखना ज्यादा पसंद करते हैं। और करे भी क्यों ना, हमारा खुद का स्पोर्ट जो है। लेकिन जब से पीकेएल स्टार्ट हुआ है, यानी कि pro kabaddi लीग स्टार्ट हुआ है, तो ये स्पोर्ट की हाइप कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है। पीकेएल में इंटरनेशनल और डोमेस्टिक प्लेयर्स खेलते हैं, वहां पर record टूटते भी हैं और record कुछ बनते भी हैं। इसी में से एक record है इंडिया के pawan sehrawat के नाम पे, जिन्होंने एक ही मैच में सबसे ज्यादा रेड पॉइंट लेने का record बना दिया है। दोस्तों, ये बात है पीकेएल के सीजन 7 की, जहां मैच हो रहा था हरियाणा स्टीलर्स और बेंगलुरु बुल्स के बीच। वहीं पर pawan sehrawat खेल रहे थे बेंगलुरु बुल्स के लिए। बेंगलुरु बुल्स के लिए ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि वो पिछले 3 मुकाबलों में से सिर्फ एक ही मुकाबला जीत कर आई थी और अगर ये नहीं जीतती तो वो tournament से बाहर हो सकती थी। उस मैच के फर्स्ट हाफ के फर्स्ट रेड में जब पवन गए तो उन्होंने एक बोनस पॉइंट और एक टच पॉइंट हासिल किया। यहां पर पवन बिल्कुल नहीं रुके, उसके बाद लगातार 4 रेड में वो 4 पॉइंट हासिल कर कर आए। लेकिन पवन एक अलग गोल सेट कर कर आए थे, उनको ये मैच जीतना था अपनी टीम के लिए। फर्स्ट हाफ खत्म होने से पहले उन्होंने 13 रेड की और उसमें वो 18 पॉइंट्स हासिल कर कर आए और उसमें वो सिर्फ एक ही बार आउट हुए थे। सेकेंड हाफ शुरू होने से पहले हरियाणा स्टीलर्स का बस एक ही प्लान था कि ज्यादा से ज्यादा वो पवन को बेंच पर बिठा कर रखें, लेकिन pawan sehrawat कुछ अलग ही सोच कर आए थे। सेकेंड हाफ की पहली रेड पर भी उन्होंने एक टच पॉइंट हासिल किया और सेकेंड हाफ में तो वो एक बार भी आउट नहीं हुए, यानी कि वो एक बार भी बेंच पर जाकर नहीं बैठे। पूरी मैच में उन्होंने 38 अटेम्प्ट्स किए और 39 Raid Points हासिल की और इस तरह pawan sehrawat ने most raid points in a match का record बना दिया, जो आज तक पीकेएल के इतिहास में उन्हीं के नाम पर है। 2022 के पीकेएल ऑक्शन में pawan sehrawat बन गए सबसे एक्सपेंसिव प्लेयर पीकेएल के इतिहास में, जब उन्हें तमिल तलाईवास ने 2.2 करोड़ में खरीद लिया। लेकिन इस बार फिर वो ऑक्शन में आने वाले हैं क्योंकि तमिल तलाईवास ने उन्हें रिलीज कर दिया है। आपको क्या लगता है pawan sehrawat को कौन सी टीम खरीदेगी? क्या वो फिर से बेंगलुरु बुल्स के लिए खेलने जाएंगे? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और ऐसे ही कुछ वीडियोस के लिए फॉलो करना rvcj Sports को। जय हिंद।
दोस्तों, अगर आपको कुछ कूल सनग्लासेस या ज्वेलरीज का शौक है तो आप अभी के अभी www.rawbear.com पे जाके विजिट कीजिए। इस साइट पर है बहुत अच्छे-अच्छे और ट्रेंडिंग सनग्लासेस और बेहतरीन किस्म की ज्वेलरीज जो आपके लुक को और भी हसीन कर देंगे।